हो, टी शर्ट पहनते हो तो अलग से ही वो फैट जो लटकता है पूरी पर्सनैलिटी की ऐसी तैसी कर देता है। Love Handles दो हफ्ते में कैसे ख़त्म करें? कुछ नहीं करना है आपको, साइड बेंड्स मारना है, right left right left, repetitions लगा दो दबा के। सो गाइज आज हम इसी बारे में बात करने वाले कि रियलिटी क्या है, Love Handles क्या है, कैसे उसे छुटकारा पा सकते हैं, वो साइड फैट जो कई लोगों के लिए प्रॉब्लम बना हुआ है, क्योंकि आप शर्ट पहनते हो, टी शर्ट पहनते हो तो अलग से ही वो फैट जो लटकता है पूरी पर्सनैलिटी की ऐसी तैसी कर देता है। सो गाइज अभी तक जो आपने सुना होगा, मोस्टली यही सुना होगा कि डे वन डे सेवन की एक फ़ोटो होती है। देखो एक बात मैं आपको बता देता हूँ, मेरी बॉडी बन चुकी है, ठीक है, मैंने एक वीडियो बना दी जिसमें मैं साइड बेंड्स कर रहा हूँ, तो आप यकीन कर लो कि हाँ यही एक्सरसाइज करके इस बंदे का भी जो Love Handles है वो गायब हो गया होगा, बट रियलिटी ये नहीं है गाइस। तो स्वागत है आपका भाई के चैनल पे Ravifitness07, India's one of the fastest growing fitness account. So आज हम बात करने वाले हैं कि रियलिटी क्या है। इससे पहले मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, एक आपको बहुत ही अच्छा रेफरेंस देता हूँ, आपका सारा डाउट खुद ही क्लियर हो जाएगा। एक वीडियो है ऋतिक सर की ट्रांसफॉर्मेशन की, तो उसमें आपने देखा होगा कि Love Handles उनका कितना होता है, साइड फैट, और बाद में जब वो ऑब्लिक मसल डेवलप कर लेते हैं, पूरी वीडियो जब आप देखोगे तो उसमें देखना कि उन्होंने साइड बेंड्स कितने मारे हैं, क्योंकि पॉपुलैरिटी इसी वर्कआउट की है। जब भी लव हैंडल की बात आती है तो ये वाला वर्कआउट आपको पता ही है, साइड बेंड्स जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। सो गाइस देखो, Love Handles जो है या साइड फैट जो है वो क्या है, वो एक मसल पोर्शन है आपकी बॉडी का। इसको मैं बहुत इजी तरीके से आपको समझाऊंगा ताकि आपके दिमाग में ये बात घुस जाए और कभी कोई कंफ्यूजन ही ना रहे। देखो, अगर हम इसको डेली ट्रेन करते हैं तो ये एक मसल पोर्शन है, जैसे बाइसेप को हम ट्रेन करते हैं डेली मान लो, ठीक है, और इसको रिकवरी का टाइम नहीं दे रहे, टिश्यूज ही डैमेज करेंगे, बाइसेप्स डेवलप नहीं होगा। Same goes with side fat. अगर हम इसको डेली एक ही एक्सरसाइज कर रहे हैं, साइड बेंड साइड बेंड, तो कहीं ना कहीं इंजरी के चांसेस ज़्यादा हैं इंस्टेड ऑफ कि आपका ऑब्लिक मसल बन जाए। इसको समझो आप। अब देखो, सबसे मेन बात है कि आपने देखा है कि जब ट्रांसफॉर्मेशन कोई करता है तो ऑटोमेटिक उसका जॉ लाइन भी आता है, चेहरे से भी फैट जाता है, पर वो क्या चेहरे का वर्कआउट कर रहा होता है? आंसर वुड बी नो, नहीं, वो चेहरे का वर्कआउट नहीं करता। क्या ऐसा ऐसा तो कोई वर्कआउट नहीं करता, मैंने नहीं देखा है, ठीक है। सो गाइज, जब आप ओवरऑल बॉडी से फैट रिड्यूस करोगे तो ऑटोमेटिकली आपका जो साइड फैट है, लव हैंडल जिसको कहते हो, Love Handles, वो भी ख़त्म होगा। सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि इसमें जो र्यूमर्स है फिटनेस इंडस्ट्री में, उसमें से कौन-कौन सी बातें सही है और कौन-कौन सी गलत है। सो गाइज, अगर आपको if you want to get rid of love handle, अगर आपको इससे छुटकारा पाना है तो क्या इसे डेली ट्रेन करना चाहिए? तो मेरा आंसर और एक साइंटिफिक आंसर ये होगा कि नहीं, डेली ट्रेन नहीं करना चाहिए एक स्पेसिफिक मसल पोर्शन को, क्योंकि उससे इंजरी के चांसेस ज़्यादा होंगे और वो जो मसल टिश्यूज़ है कहीं ना कहीं अंदर ख़राब हो सकता है, उसको रिकवरी का टाइम नहीं मिलेगा।
आप जब उस वीडियो में देखोगे ऋतिक सर की, जब उन्होंने ट्रांसफॉर्मेशन किया है, तो वही उसमें आप देखोगे कि एच I I T, ठीक है, और जिसको हाई इंटेंसिटी ट्रेनिंग कहते हैं, कार्डियो, कार्डियो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है लव हैंडल से छुटकारा पाने के लिए। कार्डियो जब आप करते हो, बॉडी कार्डियोवास्कुलर स्टेट में जाता है, ये कहीं ना कहीं Fatloss को बूस्टअप करता है बहुत हद तक। और मैं बाहर देखो, फंडा अपने को फोकस यहाँ पे कहाँ करना है, Fatloss पे, ओवरऑल बॉडी से। जब ओवरऑल बॉडी से फैट निकलेगा और आप अपने एब्डोमिनल पोर्शन का एक्सरसाइज को ऐसा प्लान करोगे कि वो उस स्पेसिफिक पोर्शन को भी टारगेट कर रहा है, प्लस कोर को, ओवरऑल बॉडी को टारगेट कर रहा है, ऑटोमेटिकली लव हैंडल चला जाएगा। It's not rocket science. So guys, diet की अगर मैं बात करूं तो कुछ आपको इंपॉर्टेंट बातें बता दे रहा हूं, इसको आप इंक्लूड कर लेना, जिससे आपका Fatloss बूस्टअप हो जाएगा और आपका लव हैंडल जो है उससे आप छुटकारा पा लोगे। सबसे पहली गलती जो हम करते हैं डाइट में, हम खाते हैं सिंपल कार्बोहाइड्रेट। हर कोई नहीं करता बट कई लोग करते हैं। सिंपल कार्बोहाइड्रेट तुरंत डाइजेस्ट होता है, जैसे वाइट राइस और भी बहुत सारे एग्जाम्पल है। हमें क्या करना है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को इंक्लूड करना है डाइट में इंस्टेड ऑफ सिंपल कार्बोहाइड्रेट। दूसरा, ये तो भाई इसको तो नोट कर लो, ये रामबाण इलाज है, सच बता रहा हूँ, tried and tested. Soluble fibre. Soluble fibre basically क्या करता है, जब आप उसको कंज्यूम करते हो ना तो वो फुलनेस बना के रखता है बॉडी में, और जब वो फुलनेस बना रहता है तो आपको भूख लगने वाली जो टेंडेंसी होती है वो कम हो जाती है। बॉडी को ऐसा लगता है कि नहीं अभी फुल है मामला, अभी और नहीं चाहिए डाइट। तो इससे कहीं ना कहीं जो आपका कैलोरी मेंटेनेंस है, देखो ऑब्वियसली बात है आपको Fatloss करना है तो कैलोरी डेफिसिट में तो जाना पड़ेगा, पर कैलोरी डेफिसिट के चक्कर में अगर हम कोई ऐसी चीज़ें खाते हैं जिससे भूख बार बार लगे तो अगेन वो कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है। आप Soluble Fibre कंज्यूम करो। मैं लिस्ट ऑफ फूड आइटम जो Soluble Fibre में एनरिच है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और डिटेल्स चाहिए तो आप Instagram पे आ जाओ, वहाँ पूछ सकते हो। जैसा मैंने बोला कि I am always happy to help anyone, कोई दिक्कत नहीं है, अपने को डीएम कर दो। तो एक हो गया Soluble Fibre, दूसरा हो गया कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। देखो कितनी सिंपल सिंपल चीज़ें हैं, थोड़ा सा हम चेंज करेंगे बस डाइट में। एक एडेड शुगर्स, जो एडेड शुगर्स है जो हम कंज्यूम करते हैं, जैसे कि सॉफ्ट ड्रिंक, सोडा, ये भाई बहुत ही डेंस होता है। मतलब कि ये समझ लो एक और फंडा इसके पीछे मैं आपको बताता हूँ, जब आप इसको कंज्यूम करते हो ये लिक्विड के फॉर्म में जाता है, तो ब्रेन जो है ना बॉडी को ये मैसेज देता है कि लिक्विड के फॉर्म में आया है। इसको हम करते, एक एग्जैक्ट टर्म में मेरे ध्यान में नहीं आ रहा, मैं बता दूंगा आपको, बट एक तरीके से समझ लो as a fake calorie register होती है बॉडी में चीज़ें। जैसे कि आप कंज्यूम भी कर रहे हो, कैलोरी भी उतनी इंटेक हो रही है, बट बॉडी को स्टिल हंगर वाली फीलिंग बनी रहेगी, क्योंकि लिक्विड फॉर्म में जा रहा है तो बॉडी इसको एज अ कैलोरी रजिस्टर नहीं करती, करती है बट सॉलिड के कंपैरिजन में कम करती है। सजेस्टेड इसीलिए ये होता है कि आप होल फ्रूट खाया करो इंस्टेड ऑफ जूस, ठीक है। सो गाइज, अब जब इन चीज़ों को आप इम्प्लीमेंट करोगे ना तो ऑटोमेटिकली जो आपका फैट है बॉडी में, हाँ एक और बहुत important part, healthy fats. Healthy fats, omega six rich in omega nine, ये सारी जो इंग्रेडिएंट्स हैं, जब आप इसको कंज्यूम करते हो तो हेल्दी फैट का भी बहुत ही अच्छा रोल होता है Fatloss में। कीटो डाइट का फंडा आपको पता ही है, उसके लिए तो मैं एक सेपरेट वीडियो ही ले आऊँगा कि कीटो डाइट है क्या। थोड़ा सा बता देता हूँ, क्योंकि हम Fatloss के बारे में बात कर रहे हैं तो थोड़ा थोड़ी सी हम बात उसके बारे में भी कर सकते हैं। कीटो डाइट का फंडा ये होता है कि हम जब हेल्दी फैट्स कंज्यूम करने लगते हैं और फैट की मात्रा बढ़ा देते हैं अपनी डाइट में, कार्बोहाइड्रेट कम कर देते हैं, ब्रेन बॉडी को मैसेज देता है कि भाई अब जो तुम्हें एनर्जी क्रिएट करनी है, जो एनर्जी जनरेट करनी है, फैट को ब्रेक डाउन करके करनी है। क्यों? क्योंकि फैट ही कंज्यूम कर रहे होते हैं। तो क्या होता है, बॉडी में जो स्टोर्ड फैट है ना, कहीं ना कहीं फिर बॉडी उसको यूटिलाइज करने लगती है, उसको ब्रेक डाउन करने लगती है, तो हमारा जो है Fatloss बूस्टअप हो जाता है। इसी को यही है, कीटोजेनिक स्टेट में चली जाती है बॉडी। पर ज़रूरी नहीं है कि सबको कीटो डाइट ही करना अगर Fatloss करना है तो, क्योंकि वो थोड़ा स्ट्रिक्ट हो जाता है, सबसे झेलेगा नहीं भाई कीटो डाइट, सिंपल सी बात बता रहा हूँ। जब कोई एक्सट्रीम ट्रांसफॉर्मेशन करना हो ना, मतलब एक महीने का टारगेट हो, दो महीने का, तब उसको कंज्यूम कर सकते हो, मतलब इंप्लीमेंट कर सकते हो कीटो डाइट को, इफेक्टिव होता है। नॉर्मल केसेस में जो मैंने आपको बताया, एक बार ये ज़रूर ट्राई करना, soluble fibre complex carbohydrate diet में इसको इंक्लूड कर दो। एडेड शुगर मत खाओ भाई, कुछ दिनों तक मत खाओ, तुम्हें खुद फ़र्क पता चल जाएगा, ठीक है, कि कितना। अब बात करते हैं वर्कआउट। वर्कआउट वो करना है आपको जिसमें कंपाउंड मूवमेंट हो, पुलअप्स, पुशअप्स, ठीक है, और स्क्वाट्स। ये आप देखना कभी भी कोई ट्रांसफॉर्म करता है तो आप देखना ये वर्कआउट वो ज़्यादा इंक्लूड करता है। ओवरऑल बॉडी का जब मसल्स उसमें इंक्लूड होगा, एक्टिव होगा, तो कहीं ना कहीं जो ओवरऑल कैलोरी बर्निंग है वो बूस्टअप होती है, इससे Fatloss जल्दी होगा। तो गाइज जिस्ट निकलता है इस वीडियो का कि साइड बेंड करके दो हफ्ते तक एक ही वर्कआउट करके आप लव हैंडल से छुटकारा नहीं पा सकते। और जिन्होंने ये ट्राई किया होगा भाई कमेंट में आके बता देना सच सच, क्या तुम्हारा वो लव हैंडल चला गया? आंसर मुझे पता नहीं आएगा, सॉरी, क्योंकि नहीं जाता, साफ बात है। सो गाइज आई होप आपका जो डाउट था वो क्लियर हो गया हो, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया हो कि लव हैंडल से हम कैसे छुटकारा पाते हैं। जिस्ट अगेन वही निकलता है कि ओवरऑल बॉडी से Fatloss होगा और हम एब्डोमिनल पोर्शन को टारगेट करेंगे ढंग से, एक्सरसाइज प्लान करके, ऐसा नहीं डेली सेम एक्सरसाइज कर रहे हैं, कंपाउंड मूवमेंट रखेंगे, हाई इंटेंसिटी ट्रेनिंग करेंगे और पुशअप्स, पुलअप्स, अच्छे वर्कआउट्स जो होते हैं, प्लैंक्स, इनको इंक्लूड करेंगे। आप देखो कि रिजल्ट किस में अच्छा आएगा। सो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ मोटिवेट कर देना भाई को, और जो वीडियो पहली बार देख रहे हैं भाई, तुम्हें अगर कंटेंट अच्छा लगा हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में मैं इन होम वर्कआउट लेके आने वाला हूँ स्पेसिफिकली एब्डोमिनल पोर्शन के लिए, जो कि आपके लव हैंडल को हटाने में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। So that will be all for today guys, thank you so much, keep supporting.